Hello student, welcome back to Abhi classes. आज हम दसवीं कक्षा आलोक भाग टू में संकलित गद्य खंड से रामवृक्ष बेनीपुरी जी की निबंध नींव के ईंट के सारे प्रश्न उत्तर को इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। जैसे कि लास्ट क्लास में हमने इस चैप्टर्स के सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लिया था और आज के वीडियो में हम इस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस एंड आंसर को वन बाय वन करके सॉल्व करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं हम। तो क्वेश्चन नंबर वन, पूर्ण वाक्य में उत्तर दो। तो इसका क का क्वेश्चन क्या है? रामवृक्ष बेनीपुरी जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका उत्तर होगा रामवृक्ष बेनीपुरी जी का जन्म बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के अंतर्गत बेनीपुर नामक गांव में हुआ था। एंड नेक्स्ट ख, बेनीपुरी जी को जेल की यात्रा क्यों करनी पड़ी थी? इसका उत्तर होगा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सक्रिय सेनानी के रूप में जुड़े होने और अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठाने के जुर्म में बेनीपुरी जी को जेल की यात्रा करनी पड़ी थी। एंड नेक्स्ट ग, बेनीपुरी जी का स्वर्गवास कब हुआ था? तो इसका उत्तर होगा बेनीपुरी जी का स्वर्गवास उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ था। घ नंबर क्वेश्चंस, चमकीली सुंदर सुघड़ इमारत वस्तुतः किस पर टिकी होती है? इसका उत्तर होगा चमकीली सुंदर सुघड़ इमारत वस्तुतः अपनी नींव पर टिकी होती है। एंड नेक्स्ट अंगा नंबर, दुनिया का ध्यान सामान्यतः किस पर होता है? इसका उत्तर क्या होगा कि दुनिया का ध्यान सामान्यतः उस ऊपरी आवरण और चमक पर होता है। एंड नेक्स्ट च नंबर, नींव की ईंट को हिला देने का परिणाम क्या होगा? तो उत्तर होगा नींव की ईंट को हिला देने का परिणाम नींव के ऊपर जितने भी इमारतें हैं वे सभी धाराशाही होकर गिर पड़ेंगे। छह नंबर प्रश्न क्या है? सुंदर सृष्टि हमेशा ही क्या खोजती है? इसका उत्तर होगा सुंदर सृष्टि हमेशा ही बलिदान खोजती है। ज नंबर, लेखक के अनुसार गिरजाघरों के कलश वस्तुतः किनकी शहादत से चमकते हैं? इसका उत्तर लेखक के अनुसार गिरजाघरों के कलश वस्तुतः उन अनेक अनाम लोगों की शहादत से चमकते हैं जिन्होंने धर्म प्रचार प्रसार में खुद को समर्पित कर दिया। एंड नेक्स्ट झ, आज किसके लिए चारों ओर होड़ा होड़ी मची है? इसका उत्तर होगा आज इमारत का कंगूरा बनने यानी अपने को प्रसिद्ध करने के लिए चारों ओर होड़ा होड़ी मची है। तो इसका लास्ट क्वेश्चन यह नंबर, पठित निबंध में सुंदर इमारत का आशय क्या है? तो इसका उत्तर होगा पठित निबंध में सुंदर इमारत का आशय नया सुंदर समाज। अब नेक्स्ट दो नंबर देखते हैं जो कि अति संक्षिप्त उत्तर में लिखना है, लगभग पच्चीस शब्दों में। तो क्वेश्चन नंबर क, मनुष्य सत्य से क्यों भागता है? इसका उत्तर होगा सत्य कठोर होता है, कठोरता और भद्दापन साथ साथ जन्मा करते हैं, जिया करते हैं। हम कठोरता से भागते हैं और भद्देपन से मुख मोड़ते हैं, इसलिए मनुष्य सत्य से भी भागते हैं। एंड नेक्स्ट ख नंबर क्वेश्चन, लेखक के अनुसार कौन सी ईंट अधिक धन्य है? इसका उत्तर होगा कि लेखक के अनुसार वह ईंट अधिक धन्य है जो जमीन के सात हाथ नीचे जाकर गड़ गई और इमारत की पहली ईंट बनी।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग, नींव की ईंट की क्या भूमिका होती है? इसका उत्तर होगा, नींव की ईंट की भूमिका यह है कि समाज का अनाम सहित जो बिना किसी यश लोभ के समाज के नवनिर्माण हेतु आत्म बलिदान के लिए प्रस्तुत है। एंड नेक्स्ट इसका घ नंबर, कंगूरे की ईंट की भूमिका स्पष्ट करो। इसका उत्तर, जो कंगूरे की ईंट की भूमिका यह है कि कुछ लोग प्रसिद्धि, प्रशंसा अथवा अन्य किसी स्वार्थवश समाज का काम करना चाहते हैं। एंड नेक्स्ट अंगा नंबर, शहादत का लाल सेहरा कौन से लोग पहनते हैं और क्यों? इसका उत्तर होगा, शहादत का लाल सेहरा कुछ मौन मुख लोग को पहनना पड़ता है ताकि वो एक सुंदर समाज बना सके। एंड नेक्स्ट च नंबर, लेखक के अनुसार ईसाई धर्म को किन लोगों ने अमर बनाया और कैसे? इसका उत्तर होगा कि लेखक के अनुसार ईसाई धर्म को उन लोगों ने अमर बनाया जिन्होंने ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार में स्वयं को बलिदान कर दिया। बिना स्वार्थ के वे हंसते हंसते सूली पर चढ़ गए। कई तो जंगलों में भटकते हुए जंगली जानवरों का शिकार बन गए। अतः अपने बलिदान के बल पर उन्होंने ईसाई धर्म को अमर बनाया। एंड नेक्स्ट छह नंबर, आज देश के नौजवानों के समक्ष चुनौती क्या है? इसका उत्तर होगा, आज देश के नौजवानों के समक्ष यह चुनौती है कि सात लाख गांवों का नवनिर्माण, हजारों शहरों और कारखानों का नवनिर्माण कोई शासक इसे संभव नहीं कर सकता। इसलिए इस काम में नौजवानों अपने को चुपचाप तुम खपा दो। एंड नेक्स्ट तीन नंबर इसका क्वेश्चन देखते हैं जो कि हमें संक्षिप्त उत्तर लिखना है, वो भी पचास शब्दों में। तो क्वेश्चन नंबर क, मनुष्य सुंदर इमारत के कंगूरे को तो देखा करते हैं पर उसकी नींव की ओर उनका ध्यान क्यों नहीं जाता? इसका उत्तर होगा, मनुष्य सुंदर इमारत के कंगूरों को देखने का कारण यह है कि दुनिया चकमक की ओर नजर डालती है। लोग ऊपर का आवरण देखते हैं किंतु आवरण के नीचे जो ठोस सत्य है उस पर ध्यान नहीं देते, इसलिए नींव की ओर उनका ध्यान नहीं जाता। एंड नेक्स्ट ख नंबर, लेखक ने कंगूरे के गीत गाने की बजाय नींव के गीत गाने के लिए क्यों आह्वान किया है? इसका उत्तर होगा, लेखक ने कंगूरे के गीत गाने के बजाय नींव के गीत गाने के इसलिए आह्वान किया है कि नींव के मजबूती और पुख्तेपन पर सारी इमारत की अस्थि नस्ती निर्भर करती है। यदि नींव की ईंट को हिला दिया जाए तो कंगूरे बेतहाशा जमीन पर आ गिरेंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग, इसमें क्या है, सामान्यतः लोग कंगूरे की ईंट बनना तो पसंद करते हैं परंतु नींव की ईंट बनना क्यों नहीं चाहते? तो इसका आंसर क्या होगा, सिंपली देखिए, लोग नींव की ईंट बनना नहीं चाहते इसलिए कि नींव की ईंट अर्थात मौन बलिदान रूपी सत्य ठोस और भद्दा होता है। सब लोग भद्देपन से भागते हैं, इसलिए वे लोग नींव की ईंट बनने से भी भागते हैं। जैस लोभी लोग केवल प्रसिद्धि, प्रशंसा अथवा अन्य किसी स्वार्थवश समाज का काम करना चाहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर घ, लेखक ईसाई धर्म की अमर बनाने का श्रेय किन्हें देना चाहते हैं और क्यों? इसका उत्तर होगा, लेखक ईसाई धर्म को अमर बनाने का श्रेय उन्हें देना चाहते हैं जिन्होंने धर्म के प्रचार में अपने को अनाम उत्सर्ग कर दिया, मीन्स बलिदान कर दिया। कारण उनमें से कितने जिंदा जलाए गए, कितने सूली पर चढ़ाए गए, कितने बन बन भटक कर जंगली जानवरों को शिकार हुए तथा भयानक भूख प्यास के रूप में शिकार हुए। एंड नेक्स्ट अंगा नंबर, हमारा देश किनके बलिदानों के कारण आज़ाद हुआ? इसका उत्तर होगा, हमारा देश उन बलिदानों के कारण आज़ाद हुआ जिन्होंने बिना किसी स्वार्थ एवं लोभ के अपने देश के नाम पर खुद को सौंप दिया। उनमें से कईयों के नाम आज इतिहास में दर्ज है, परंतु हमारे भारत के कोने-कोने में हजारों ऐसे भी लोग थे जिनका ना ही समाज में नाम आया और ना ही समाज में खुद को प्रसिद्धि करने की चाह रखी। वे हजारों तो नाम रहकर भी देश के लिए मर मिटे। उन्हीं अनाम लोगों के बलिदानों के कारण आज हमारा देश आज़ाद है। एंड क्वेश्चन नंबर च, नेक्स्ट देखिए, दधीचि मुनि ने किस लिए और किस प्रकार अपना बलिदान किया था? इसका उत्तर होगा कि पौराणिक जमाने की बात है। स्वर्ग लोक में देवता और असुरों के बीच लड़ाई चल रही थी। देवतागण हर बार हार खाना पड़ा पड़ा था। आखिर में इंद्र को पता चला कि दधीचि मुनि की हड्डी से निर्मित ब्रज द्वारा असुरों का वध किए जा सकते हैं। देवतागण दधीचि मुनि के पास आए और लड़ाई के बारे में बता दिए। देवतागणों के मंगल के लिए दधीचि मुनि ने अपना बलिदान किया था। एंड नेक्स्ट इसके साथ ही देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, भारत के नवनिर्माण के बारे में लेखक ने क्या कहा है? इसका उत्तर होगा कि भारत के नवनिर्माण में बारे में लेखक ने कहा है कि इस नए समाज के निर्माण के लिए हमें भी नींव की ईंट बननी चाहिए। अफसोस, कंगूरा बनने के लिए चारों ओर होड़ा-होड़ी मची है, नींव की ईंट बनने की कामना लुप्त हो रही है। एंड नेक्स्ट ज नंबर, नींव की ईंट शीर्षक निबंध का संदेश क्या है? इसका उत्तर क्या होगा कि नींव की ईंट शीर्षक निबंध का यह संदेश है कि आज कंगूरे की ईंट बनने के लिए चारों ओर होड़ा होड़ी मची है, नींव की ईंट बनने की कामना लुप्त हो रही है। इस रूप में भारतीय समाज का नवनिर्माण संभव नहीं है। इसलिए लेखक ने देश के नौजवानों से आह्वान किया है कि वे नींव की ईंट बनने की कामना लेकर आगे आए और भारतीय समाज के नवनिर्माण में अपने आप को खपा दें। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, जिन्हें हमें 100 शब्दों में लिखना है। इसमें तीन ही क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन नंबर क देखते हैं, नींव की ईंट का प्रतीकार्थ स्पष्ट करो। इसका उत्तर होगा, नींव की ईंट का प्रतीकार्थ है समाज का अनाम शहीद जो बिना किसी यश लोभ के समाज के नवनिर्माण हेतु आत्मबलिदान के लिए प्रस्तुत है।
भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के सैनिकगण नींव की ईंट की तरह थे। हमारा देश उनके बलिदान के कारण आज़ाद हुआ। आज नए समाज निर्माण के लिए हमें नींव की ईंट चाहिए, पर अफसोस है कि कंगूरा बनने के लिए चारों ओर होड़ाहोड़ी मची है। नींव की ईंट बनने की कामना लुप्त हो रही है, अर्थात देश के प्रगति के लिए काम करने वालों की संख्या घट रहा है और अपना स्वार्थ के लिए काम करने वालों की संख्या दिन पर दिन बढ़ रहा है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ख, कंगूरे की ईंट के प्रतीकार्थ पर सम्यक प्रकाश डालो। <clears throat> इसका उत्तर क्या होगा? कंगूरे की ईंट के प्रतीकार्थ है प्रशंसा अथवा अन्य किसी स्वार्थ पर समाज का काम करना चाहता है। स्वतंत्र समाज का यश लोभी सेवक जो प्रसिद्धि भारत के शासकगण कंगूरे की ईंट साबित हुआ, क्योंकि वे अपना स्वार्थ सिद्धि के लिए अपना आसन रक्षा हेतु, अपना मकसद सिद्धि हेतु काम कर रहे हैं। उनकी दृष्टि में क्या देश, क्या राज्य, क्या शहर या गांव, ध्यान देने का अवसर नहीं, केवल दिखाने के लिए ही इधर उधर दौड़ना है ताकि लोगों की दृष्टि में कंगूरे की ईंट बन सके। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग जो कि लास्ट है, हाँ शहादत और मौनमुख समाज की आधारशिला यही होती है का आशय बताओ। इसका उत्तर क्या होगा? हाँ शहादत और मौनमुख समाज की आधारशिला कहा गया है क्योंकि इससे से ही समाज का निर्माण होता है। ईसाई लोगों की शहादत ने ईसाई धर्म को अमर बनाया। उन लोगों ने धर्म के प्रचार में अपने को उन लोगों ने धर्म के प्रचार में अपने को अनाम उत्सर्ग कर दिया, अर्थात अपने को बलिदान कर दिया। उनके नाम शायद ही कहीं लिखे गए हों, उनकी चर्चा शायद ही कहीं होती हो, किंतु ईसाई धर्म उन्हीं के पुण्य प्रताप से फल फूल रहा है। वैसे ही हमारा देश आज़ाद हुआ उन सैनिक गण के बलिदानों के कारण जिनका नाम इतिहास में नहीं है। आज भारतवर्ष के सात लाख गांव, हजार शहरों, सैकड़ों कारखानों के नवनिर्माण हुआ है और इसे कोई शासक अकेले नहीं चला सकता। इसी के पीछे कई नौजवानों के मौन आत्म बलिदान है। अतः यह स्पष्ट कह सकते हैं कि शहादत और मौनमुख समाज निर्माण की आधारशिला है। तो इसके साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव देखते हैं, जिसमें हमें सप्रसंग व्याख्या लिखना है। सप्रसंग व्याख्या मीन्स क्या? हमें प्रसंग, फिर संदर्भ, फिर व्याख्या और लास्ट में जाके हमें उसका विशेष लिखना है। तो क्वेश्चन नंबर क स्टार्ट करते हैं। हम कठोरता से भागते हैं, भद्देपन से मुख मोड़ते हैं, इसलिए सच से भी भागते हैं। इसका प्रसंग क्या होगा? प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक आलोक भाग टू के अंतर्गत रामवृक्ष बेनीपुरी जी द्वारा रचित नींव की ईंट नामक शीर्षक निबंध से लिया गया है। तो इसका संदर्भ क्या होगा? यहाँ लेखक बेनीपुरी जी सत्य की कठोरता और उसके साथ भद्देपन का संबंध उल्लेख किया है।
एंड नेक्स्ट इसका व्याख्या होगा क्या? बेनीपुरी जी के अनुसार सत्य कठोर होता है। प्रायः लोग सत्य की कठोरता से भागते हैं, क्योंकि आज के ज़माने में सत्य को अपनाना बड़ी ही मुश्किल होता है। इससे लोगों के मन में भद्दापन का जन्म होता है।
इसलिए लोग भद्देपन से मुख मोड़ते हैं और साथ ही सत्य से भी भागते हैं। यहाँ पे इसका विशेष क्या होगा देखिए, उपरोक्त पंक्तियों के विवेचन के बाद हम कह सकते हैं कि यहाँ लेखक ने सत्य की कठोरता और उसके भद्देपन की सच्चाई को दर्शाया है।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ख, सुंदर सृष्टि। सुंदर सृष्टि हमेशा बलिदान खोजती है, बलिदान ईंट का हो या व्यक्ति का। तो इसका भी प्रसंग पहले की तरह प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक आलोक भाग टू के अंतर्गत रामवृक्ष बेनीपुरी जी द्वारा रचित नींव की ईंट नामक शीर्षक निबंध से लिया गया है। इसका संदर्भ कुछ अलग हो जाएगा, इसका व्याख्या अलग हो जाएगा और विशेष इसका मान लीजिए इसके अनुसार हम विशेष लिख देंगे। जैसे कि यहाँ विशेष हो जाएगा कि उपरोक्त पंक्तियों के विवेचन के बाद हम कह सकते हैं कि यहाँ लेखक ने सुंदर सृष्टि व समाज के लिए बलिदान को महत्व दिया है। मैं इस क्वेश्चन को स्किप की हूँ क्योंकि समय की कमी है, तो आप लोग वीडियो को पॉज करके इसके सारे व्याख्या को लिख लीजिएगा। एंड नेक्स्ट इसका ग नंबर क्वेश्चन पढ़ लेती हूँ मैं। अफसोस कंगूरा बनने के लिए चारों ओर होड़ा होड़ी मची है, नींव की ईंट बनने की कामना लुप्त हो रही है। इसका भी प्रसंग पहले की तरह संदर्भ थोड़ा अलग होगा, जो कि मैं ऑलरेडी लिख चुकी हूँ, आप लोग यहाँ से फिर नोट डाउन कर लीजिएगा। व्याख्या भी वही, और विशेष इसका पढ़ देती हूँ कि विशेष होगा कि यहाँ निबंधकार ने
अपने देश के प्रति प्रेम भाव प्रकट किया है, साथ ही कंगूरा के प्रति खेद प्रकाश किया है। तो इस क्वेश्चन को हम नेक्स्ट स्किप करते हैं।
एंड नेक्स्ट इसका हम अब जाएंगे व्याकरण पोर्शन में। तो यहाँ पे हम व्याकरण को देखेंगे, जो कि निम्नलिखित शब्दों में से अरबी फारसी के शब्दों को चयन करना है। यहाँ पे हमारे बहुत सारे शब्द हैं, जैसे इमारत, नींव, दुनिया, शिवम, जमीन, कंगूरा, मुनहसिर, अस्तित्व, शहादत, कलश, आवरण, रोशनी, बलिदान, शासक, आजाद, डट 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 जितना भी हो। तो यहाँ पे देखिए, तो हमें आप लोगों को बस अरबी शब्द एंड फारसी शब्द इनमें से कौन कौन सा वो मैं बता देना चाहूँगी। अरबी शब्द होगा इमारत, मुनहसिर, शहादत, आज़ाद, शोहरत, और इसका फारसी शब्द होगा जमीन, रोशनी, अफसोस। एंड नेक्स्ट इसका क्वेश्चन क्या है, दो नंबर, निम्नांकित शब्दों का प्रयोग करके वाक्य बनाना है। तो यहाँ पे है चमकीली, कठोरता, बेतहाशा, भयानक, गिरजाघर, इतिहास। तो चमकीली से होगा ताजमहल आगरा का एक चमकीली इमारत है। कठोरता से क्या होगा, हम कठोरता से भागते हैं। बेतहाशा, बेतहाशा से क्या होगा, नींव की ईंट अगर हिला दिया जाए तो कंगूरा बेतहाशा जमीन पर आ गिरेगा, जो कि हमें मिला ही इस चैप्टर्स में ये लाइन। अब देखिए नेक्स्ट हमारा हो गया भयानक। भयानक का होगा क्या, बाढ़ के कारण असम के कुछ लोग भयानक रूप से भूख प्यास के शिकार हुए।
एंड नेक्स्ट क्या है? गिरजाघर। तो गिरजाघर से क्या होगा कि गिरजाघर ईसाई लोगों का उपासना का पवित्र स्थान है। एंड नेक्स्ट आता है हमारा इतिहास। इतिहास से होगा हर देश का अपना अपना इतिहास है। इस तरह से इन शब्दों से आप लोग को वाक्य बनाना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध करो। यहाँ पे कुछ वाक्य दिया हुआ है, उसको शुद्ध करना है। तो क्वेश्चन नंबर क क्या है देखिए,
नहीं तो हम इमारत के गीत नींव के गीत से प्रारंभ करते। तो इसका उत्तर क्या होगा देखिए, नहीं तो हम इमारत के गीत नींव के गीत से प्रारंभ करते। यहाँ पे है नींव की गीत, नींव के गीत ना होकर नींव के गीत होगा।
एंड नेक्स्ट ख नंबर, ईसाई धर्म उन्हीं के पुण्य प्रताप से फल फूल रहे हैं। तो इसका हम लोग लिखेंगे क्या, क्या यहाँ पे गलत क्या है? ईसाई धर्म उन्हीं के पुण्य प्रताप से फल फूल रहा है, रहा है होगा, रहे हैं नहीं होगा। ग नंबर, सदियों के बाद नए समाज की सृष्टि की ओर हम पहला कदम बढ़ाए हैं। इसका होगा कि सदियों के बाद नए समाज की सृष्टि की ओर हमने पहला कदम बढ़ाया है, हमने होगा और बढ़ाया है।
घ नंबर, हमारे शरीर पर कई अंग होते हैं। इसका उत्तर होगा हमारे शरीर के कई अंग होते हैं, के होगा न कि पर। अंगा नंबर, हम निम्नलिखित रूपनगर के निवासी प्रार्थना करते हैं। नहीं हो सकता निम्नलिखित, यहाँ पर हम होगा हम रूपनगर के निवासी प्रार्थना करते हैं। चार नंबर, सब ताजमहल की सुंदरता पर मोहित होते हैं। इसका ऐसे होगा कि हम सब ताजमहल की सुंदरता पर मोहित हुए। छह नंबर, गत रविवार को वह मुंबई जाएगा। यहाँ पे गत रविवार है, इसका मतलब होगा क्या कि रविवार को वह मुंबई गया था, मतलब कि गत रविवार को मुंबई गया था। ज नंबर, आप कृपया हमारे घर आने की कृपा करें। यहाँ पे कृपया भी होगा और कृपा भी करें, यहाँ पे एक शब्द में लिख सकते हैं कृपया आप हमारे घर आएं।
झ नंबर, हमें अभी बहुत बातें सीखना है। तो यहाँ पे क्या गलत है? हमें अभी बहुत बातें सीखनी है, सीखनी है होगा यहाँ। एंड नेक्स्ट यह नंबर, मुझे यह निबंध पढ़कर आनंद का आभास हुआ। तो यहाँ पे गलत क्या होगा? मुझे यह निबंध पढ़कर आनंद मिला, न कि आभास हुआ। एंड लास्ट यह इसका चार नंबर क्या है, लास्ट नहीं है, जैसे कि यहाँ पे लोकोक्तियाँ है, इसमें अब हमें क्या करना है, इसका अर्थ बताना है और एक वाक्य भी बनाना है। तो यहाँ पे असदल गगरी छलकत जाए, तो असदल गगरी छलकत जाए का अर्थ होता है क्या चीज़, जिसमें ज्ञान कम होता है वह दिखावा अधिक करता है। इसका वाक्य ऐसे प्रयोग कर सकते हैं, अजय खुद तो आठवीं क्लास पास है लेकिन गुरु जी के सामने बढ़ चढ़ के बात कर रहा था, इसे ही कहते हैं अधजल गगरी छलकत जाए। ख नंबर, होनहार बीरबान के होत चिकने पात। इसका अर्थ हो जाएगा कि जिस व्यक्ति को बड़ा बनना हो उसके लक्षण बचपन से ही दिखाई देने लगते हैं। इसका प्रयोग कैसे लिख सकते हैं कि श्री भीमराव जी अंबेडकर को बचपन से ही जाना जाता था कि वह एक दिन महान व्यक्ति बनेंगे। सच है, होनहार बीरवान के होत चिकने पात।
एक ग नंबर इसका देखिए, अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत। इसका हम लोग सिंपली अर्थ बता सकते हैं, काम बिगड़ने पर पछतावा होना, मतलब व्यर्थ का पछतावा होना। इसका प्रयोग क्या होगा कि अब फेल होकर क्या करोगे, जब पढ़ने का समय था तब तो बाजार का सैर कर रहे थे, सच में अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। घ नंबर, जाको राखे साईं या मार सके ना कोई। इसका अर्थ होगा क्या कि जिसको भगवान रक्षा करता उसे कोई मार नहीं सकता। इसका प्रयोग हम लिख सकते हैं क्या, पिछले साल रेल दुर्घटना में एक माँ मर गई, लेकिन गोद में उसकी बच्ची बच गई। उसे देख लोगों कहने लगे जाके राखे साईं या मार सके ना कोई। एंड इसका पाँच नंबर देखिए, इसमें से हम लोग कुछ शब्द है, इसमें दो दो अर्थ लिखना है, जैसे अंबर, आकाश, वस्त्र,
उत्तर, जिसे एक दिशा भी कह सकते हैं, जवाब, काल, समय, मृत्यु, नौ, नया, नौ, जो कि हमारा अंक वाला नौ होगा।
मित्र को दोस्त भी कह सकते, सूर्य भी कह सकते, वर्ण को जाति भी कह सकते, अक्षर भी कह सकते हैं। हार, पराजय, विनाश। कल, बीता हुआ दिन या फिर कोई मशीन। कनक, धो, सोना या धतूरा। एंड नेक्स्ट छः नंबर जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, इसमें हमें दो शब्द है, जोड़े शब्द, उसके अंतर, अर्थ के अंतर को बताना है। तो अगम दुर्गम, तो अगम का मतलब होगा जहाँ गमन नहीं किया जा सके, दुर्गम मतलब होगा विकट और कठिन। एंड नेक्स्ट है हमारा अपराध पाप। अपराध मतलब होता है भूल चूक और पाप मतलब होता है बुरा काम। अस्त्र शस्त्र, अस्त्र मतलब होता है फेंक कर चलाने वाला हथियार, और
और शस्त्र का अर्थ होता है हाथ में धारण करने वाला हथियार। आधि व्याधि, आधि मीन्स होता है मानसिक पीड़ा, व्याधि मीन्स होता है बीमार।
दुख मतलब होता है विपत्ति, खेद मतलब होता है ग्लानि महसूस करना। स्त्री पत्नी, स्त्री मतलब होता है कोई नारी जाति और पत्नी मतलब विवाहिता नारी। आज्ञा अनुमति, आज्ञा मतलब होता है हुक्म देना, अनुमति होता है समर्थन करना। अहंकार गर्व, अहंकार मीन्स होता है घमंड करना और गर्व मीन्स गौरव। इसके साथ ही आज का हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। Thank you.